नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको General Awareness से रिलेटेड सारी कंटेंट मिलने वाली है, तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए ताकि आपको कोई भी अपडेट मिस ना हो। फिलहाल आप लोग देख रहे हैं HAL में जो डिज़ाइन ट्रेनिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का रिक्रूटमेंट निकला है, उसी के रिगार्डिंग ये सीरीज है। टॉप 1000 क्वेश्चन के माध्यम से ये सीरीज चलाई जा रही है और उसका ये 28वां लेक्चर है। तो इससे पहले एक लेक्चर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से सारी लेक्चर आपको देखना है और अपना नोट साथ में बनाते चलना है। और देखिए, लोगों का कन्फ्यूजन है कि याद नहीं रह पाता है, तो जी हाँ दोस्तों, याद नहीं रह पाएगा, इसलिए आपको शॉर्ट नोट्स बनाना है और उसको लगातार रिवीजन करना है। जैसे कि एक दिन में किए, 7 दिन में किए, फिर 15 दिन में किए, 30 दिन में किए, तो इस तरह से आपको कोई भी चीज़ को रिवीजन करेंगे तो आप लंबे समय तक उसको याद रख पाएंगे और एग्जाम में कॉन्फिडेंटली उसको अटेम्प्ट कर पाएंगे और सिलेक्शन में मददगार साबित होगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। देखिए, कुछ लोग बोलते हैं कि पीडीएफ नहीं मिल रही है, तो पीडीएफ नहीं मिल रही है, तो दोस्तों मैं गुजारिश करता हूं कि आप लोग पहले वीडियो देखिए, उसके बाद जो है पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम पे आंसर के साथ 10 लेक्चर तक के प्रोवाइड करवा दिया गया है और भी करवा दिया जाएगा जल्द ही। एग्जाम 24 और 25 अप्रैल को है। तो देखिए 342 नंबर क्वेश्चन है कि दोजली हेडिंग एक नियोलिथिक साइट है, यानी कि नवपाषाण जो काल का स्थल है वो कहाँ पर लोकेटेड है। तो सबसे पहले तो यही पूछा जाएगा कि जो दोजली हेडिंग है वो किस तरह का स्थल है, नवपाषाण है, पूरा पाषाण है, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो ये नवपाषाण यानी कि नियोलिथिक साइट है जो कि आसाम में लोकेटेड है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा, आसाम। आसाम के जो दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर लोकेटेड है और इस तरह के पॉट देखने को मिला है जो शायद जो ग्रेन को स्टोर करने के लिए ही यूज किया जाता था और ये 2700 पुराना है, 2700 पुराना है, तो इसको आप लोगों को ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है 343, in which year the national food security act was passed in India. तो देखिए नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट पास किया गया था, इसको राइट टू फूड एक्ट भी बोला जाता है। राइट टू फूड एक्ट भी अगर कहीं आपको मिला तो वो भी आपको सही होगा। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट या राइट टू फूड एक्ट पास किया गया था 2013 में, 2013 में इसको पास किया गया था। उस समय कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने ही इसको पास किया था। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है 2013 में। अब देखिए 1.3 बिलियन पीपल्स हैं, इनको सब्सिडाइज रेट पे जो है फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करने का लक्ष्य ही इस एक्ट के थ्रू जो है प्रोवाइड करवाया जा रहा है। और इसमें देखिए राइस 3 रुपया पर केजी, वीट 2 रुपया केजी और जो मिलेट होती है 1 रुपया पर केजी के अंतर जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है तो 5 किलोग्राम पर पर्सन पर मंथ जो है दिया जाता है इस सब्सिडाइज रेट पे फूड ग्रेन्स।
क्वेश्चन है कि which of the following state Hampi dance festival, तो हम्पी आपको कर्नाटक में ही लोकेटेड है, तो हम्पी डांस फेस्टिवल भी कर्नाटक से ही रिलेटेड है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा। और देखिए ये आपको हम्पी जो डांस फेस्टिवल है ये आपको विजयनगर साम्राज्य से ही देखने को मिल रहा है और जो हम्पी डांस फेस्टिवल है इसको विजय उत्सव के नाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान रखिएगा हम्पी डांस फेस्टिवल कर्नाटक से रिलेटेड है, तो आपको ध्यान रखना होगा। क्वेश्चन है कि who among the following is the writer of the novel the room on the roof, तो यानी कि आपको सिंपल सा बताना है कि ये आपको नोवेल है the room on the roof, इसके नोवेल के राइटर कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए रस्किन बॉन्ड। तो रस्किन बॉन्ड के ऊपर मैंने और भी कुछ क्वेश्चन करवाए हैं। तो देखिए ये इंडियन ऑथर हैं जो कि ब्रिटिश डिसेंट के हैं और इन्होंने ही लिखा है the room on the roof. देखिए इस तरह के आपको बुक देखने को मिलेगा the room on the roof Ruskin Bond. Question है कि which of the following synthetic chemical is responsible for the ozone layer depletion. तो देखिए ओजोन लेयर का क्षय हो रहा है और इसके लिए जिम्मेवार है C F C, that is a chlorofluorocarbon, एक सिंथेटिक आपको केमिकल है क्लोरोफ्लोरोकार्बन और यही जिम्मेवार है। तो देखिए ओजोन लेयर सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करता है, पृथ्वी की रक्षा करता है और इस तरह से ओजोन डिप्लीशन हो रहा है। और देखिए ओजोन की जो मोटाई होती है उसको मापा जाता है डॉब्सन यूनिट में, डॉब्सन यूनिट में, और 16 सितंबर को ओजोन दिवस के रूप में मनाते हैं। और ओजोन लेयर पाया जाता है, आपको देखिए ये लेयर देखने को मिला है, ये स्ट्रेटोस्फेयर जो समताप मंडल होती है उसमें 32 से 60 किलोमीटर के बीच में आपको देखने को मिलता है। अब देखिए जो लेयर है वो जो एटमॉस्फेयर का आपको ध्यान रखना है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर, इस तरह के लेयर आपको देखने को मिलते हैं। अब देखिए who is known as Haryana hurricane, तो हरियाणा हरिकेन के नाम से किन्हें जाना जाता है। तो देखिए निक नेम से क्वेश्चन आते हैं, तो हरियाणा हरिकेन आप फोटो देख के ही पहचान गए होंगे, कपिल देव, कपिल देव को बोला जाता है। और इनका जन्म हुआ था 1959 में चंडीगढ़ में, और इन्होंने भारत को ओडीआई में यानी कि वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में इन्होंने वर्ल्ड कप जीता था 1983 में, यही कप्तान थे उस समय। उसके बाद 2013 में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारत ने दूसरी बार वनडे क्रिकेट विश्व कप का खिताब जीता था। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। अब देखिए कुछ निक नेम है उसके बारे में बताता हूँ। तो फ्लाइंग फिश, तो माइकल फेल्प्स जो अमेरिका के हैं उनको फ्लाइंग फिश के नाम से जाना जाता है। सुपर मॉम बोला जाता है मैरी कॉम को। बंगाल टाइगर इंपॉर्टेंट है, गांगुली को बोला जाता है, जो दादा सौरभ गांगुली हैं उनको बंगाल टाइगर के नाम से जाने जाते हैं। द वॉल के नाम से मशहूर हैं राहुल द्रविड़। इंडियन एक्सप्रेस के नाम से जो टेनिस के दो महान प्लेयर हैं लिएंडर पेस और महेश भूपति, यानी कि इंडियन एक्सप्रेस के नाम से पेस भूपति को जाना जाता है। ब्लैक पर्ल पेले के न, पेले को बोला जाता है ब्लैक पर्ल। बीरू सहवाग को, टर्मिनेटर हरभजन सिंह को, चीकू विराट कोहली को, तो इस तरह से नाम जो है माही महेंद्र सिंह धोनी को, तो आपको इतना ध्यान रखना है। क्वेश्चन है कि the hanging garden of the Babylon is associated to which of the following ancient culture. तो पूछा जा रहा है कि जो हैंगिंग गार्डन है इस तरह का बेबीलोन का, वो आपको मेसोपोटामिया एनिसेंट कल्चर से रिलेटेड है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा। बेबीलोन आपको इराक का शहर है, इसका ध्यान रखना है। और देखिए मेसोपोटामिया कल्चर से संबंधित है, तो मेसोपोटामिया किस नदी पर है, तो आपको देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। तो मेसोपोटामिया जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, जो उस समय का इराक, सीरिया, इस तरह के जो ईरान ईरान का क्षेत्र है, ये आपको मेसोपोटामिया और ये आपको टिग्रिस रिवर पर था। तो मेसोपोटामिया की जो सभ्यता हुई थी वो टिग्रिस रिवर पे हुई थी। क्वेश्चन है कि which dynasty had developed the Gandhara school of art in ancient India, यानी कि प्राचीन भारत में जो गंधार स्कूल ऑफ आर्ट है उसको किसने विकसित किया था, तो उसको विकसित किया था कुषाण ने। तो कुषाण इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए कुषाण वंश का जो संस्थापक था, यानी कि कुषाण डायनेस्टी के जो फाउंडर थे वो थे कुजुल कडफिसेस। कुजुल कडफिसेस ध्यान रखिएगा कि founder of the Kushan dynasty is Kujula Kadphises. और देखिए कुषाण वंश का जो सबसे प्रतापी राजा था कनिष्क। कनिष्क आपको शायद पता होगा क्योंकि जो, जो फोर्थ बौद्ध संगीति हुई थी वो कनिष्क के काल में ही हुई थी आपको कश्मीर में, कुंडलवन कश्मीर में। तो इस तरह से आपको सॉरी कश्मीर में हुआ था, कश्मीर में हुआ था। और देखिए कनिष्क जो थे उनके, उन्होंने शक संवत को शुरू किया था। तो अठहत्तर ईसा पूर्व, अठहत्तर ईस्वी में, सॉरी अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क ने शक संवत को शुरू किया था। ध्यान रखना है, इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट। अब देखिए who was appointed as assembly constitutional adviser in 1946 during the framing of the Indian constitution, यानी कि भारतीय संविधान के गठन के दौरान 1946 में जो विधानसभा संवैधानिक सलाहकार के रूप में बी एन राव को नियुक्त किया गया था। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा। और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का फॉर्मेशन 1946 में ही किया गया था, इतना आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन है कि where is the headquarter of the Allahabad bank. तो इलाहाबाद बैंक का हेडक्वार्टर, तो लोग सोचते होंगे इलाहाबाद बैंक है तो इलाहाबाद में इसका मुख्यालय होगा। जी नहीं, बिल्कुल गलत है, क्योंकि इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी सही होगा, कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। अब देखिए इलाहाबाद बैंक को फॉर्म किया गया था 1865 में, 1865 में ही, और इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। और देखिए इसके एमडी और सीईओ हैं एस एस मल्लिकार्जुन राव, और एमडी और सीईओ ध्यान रखना है एस एस मल्लिकार्जुन राव हैं। और देखिए इसका जो टैगलाइन है a tradition of trust. Question है कि what was the name of the Swami Vivekananda guru. तो स्वामी विवेकानंद के गुरु पूछे जाते हैं तो रामकृष्ण परमहंस। इसी तरह से महात्मा गांधी के जो पॉलिटिकल गुरु पूछे जाएंगे तो गोपाल कृष्ण गोखले। तो स्वामी विवेकानंद के गुरु का जो नाम था वो रामकृष्ण परमहंस। और इनके देखिए बचपन का जो नाम था, यानी कि नाम जो अलग था वो था गदाधर चट्टोपाध्याय। गदाधर चट्टोपाध्याय इनका दूसरा नाम था। अब देखिए विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी, 12 जनवरी अठारह को हुआ था। अठारह को कलकत्ता में हुआ था। और देखिए 12 जनवरी को इसलिए हर साल नेशनल यूथ डे के रूप में मनाते हैं। नेशनल यूथ डे हर साल 12 जनवरी को विवेकानंद के जन्म दिवस के रूप में ही मनाते हैं। और देखिए इनकी मृत्यु 1903 ईस्वी में हुए, हो गई थी। जो बंगाल में जो बेलूर मठ है वहीं पर इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। और इनके बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। नरेंद्र नाथ दत्त इसका, इनका बचपन का नाम था स्वामी विवेकानंद का। क्वेश्चन है कि when was the national anthem adopted adopted in its Hindi version, यानी कि राष्ट्रगान का हिंदी वर्जन कब जो है यहाँ पर अपनाया गया था। तो इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा 24 जनवरी 1950 को। 24 जनवरी 1950 को, यानी कि आंसर ए बिल्कुल सही होगा। अब देखिए इसके बारे में और जानिए कि the song Jana Gana Mana is the national anthem of India. तो जना गण मना क्या है? नेशनल एंथम है और इसको कंपोज किए हैं रविंद्रनाथ टैगोर 1911 में, बंगाली में था। और song Jana Gana Mana was the first publish under the title Bharat Vidhata in Tattvabodhini Patrika in 1912। The song was translated in English in 1919 with the title Morning Song of India. और इसको कांग्रेस सेशन जो कलकत्ता का हुआ था 1911 में 27 दिसंबर को, वहीं पर सबसे पहले गाया गया था, तो ध्यान रखना। और उस समय के ग्यारह जो, जो उन्नीस सौ ग्यारह का कांग्रेस सेशन हुआ था उसके अध्यक्ष थे विश्व नारायण धर। विश्व नारायण धर। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि जना गण मन जो नेशनल एंथम है उसको सबसे पहली बार, सबसे पहली बार कब गाया गया था? तो 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में जो कांग्रेस का हुआ था उसी में गाया गया था और उस समय अध्यक्ष थे विश्व नारायण धर। तो देखिए इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले बंगाली में लिखा गया था 1911 में, 1919 में देखिए मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया के रूप में इसको ट्रांसलेट किया गया और 1912 में इस पब्लिश हुआ भारत विधाता टाइटल के नाम से तत्वबोधिनी पत्रिका में। तो इस तरह से आपको, और इसके कंपोजर थे रविंद्रनाथ टैगोर। क्वेश्चन है कि Guru Ghasidas national park is located in, तो गुरु घासीदास नेशनल पार्क आपको किस राज्य में देखने को मिलेगा? तो छत्तीसगढ़ इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पर छत्तीसगढ़ के बारे में जानिए तो ये आपको छत्तीसगढ़ का मैप दिख रहा है और कैपिटल इसका है अटल नगर और चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल और गवर्नर हैं अनुसुईया उइके। क्वेश्चन है कि which among the following indirect tax is charge by the central government. तो देखिए इनडायरेक्ट टैक्स को सबज्यूम करके बनाया गया था जीएसटी, जीएसटी। लेकिन फिर भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो आपको इनडायरेक्ट टैक्स है कौन-कौन से सेंट्रल गवर्नमेंट चार्ज करती थी, कौन-कौन से यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इनडायरेक्ट टैक्स जो सेंट्रल गवर्नमेंट चार्ज करती थी वो कौन सा। तो सर्विस टैक्स ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चार्ज किया जाता था, लग्जरी टैक्स, परचेस टैक्स और लॉटरी ये आपको स्टेट गवर्नमेंट के अंदर देखने को मिलता है। तो आपको देखिए एक चार्ट के रूप में दिखाता हूँ। तो डायरेक्ट टैक्स जैसे इनकम टैक्स हो गया, capital gain tax, security transaction tax, persecute tax, corporate tax, ये आपको डायरेक्ट टैक्स है। जबकि इनडायरेक्ट टैक्स सेल्स, सर्विस, कस्टम यानी ड्यूटी एंड ऑक्ट्रॉय, एक्साइज, उसके बाद वैट, ये सब गवर्नमेंट के द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लगाया। देखिए ये वैट जो है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लगाया था, ये आपको डायरेक्ट टैक्स, ये आपको इनडायरेक्ट टैक्स के रूप में देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। I hope आपको इस सीरीज बिल्कुल पसंद आ रही होगी, तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। सो थैंक you guys, इस वीडियो में इतना ही।